Hello dear all, welcome back. This is your DPP number 4 and this is your first question from the DPP. तो देखने में तो आपको ये क्वेश्चन बड़ा ऑड सा लग रहा होगा, थोड़ा टफ लग रहा होगा, लेकिन जब आप इसका सॉल्यूशन देखोगे आपको ये क्वेश्चन बहुत इजी लगेगा, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में जो पेरीमीटर होगा इस शेडेड पोर्शन का, और पेरीमीटर आपका यहाँ पे क्या होने वाला है, ये AC देखो, ये जो शेडेड पोर्शन है इससे AC भी टच है, इससे BC भी टच है और इससे आपका BA भी टच है, है ना। और पेरीमीटर आपको पता होता है कि वो बाउंड्रीज होता है। तो अगर मैं यहाँ पेरीमीटर की बात करूँ सॉल्यूशन नंबर वन में, तो अगर मैंने आपको BC दे दिया, अगर मैंने आपको यहाँ CA दे दिया और अगर मैंने यहाँ आपको AB दे दिया, यानी इन सब का लेंथ अगर दे दिया और इन सबको अगर ऐड करवा दिया तो पक्का जो मेरा पेरीमीटर है शेडेड पोर्शन का वो आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो यही इस क्वेश्चन में अब मुझे करना है। तो मुझे इन सब लोगों का वैल्यू अलग-अलग करके निकालना है। तो देखते हैं सबसे पहले क्या होने जा रहा है। तो मैं इस फिगर में थोड़ा सा कुछ चेंजेस करने के कोई मूड में नहीं हूँ, तो बैक टू द सॉल्यूशन। आप देखो, आपको tan थीटा चाहिए, sec थीटा चाहिए, ये चाहिए, माइनस का वन चाहिए, बहुत सारी चीज़ें चाहिए। तो धीरे धीरे मैं हर एक के पास पहुंचता हूं। आपको पता है ये एंगल 90 हो जाएगा क्योंकि जो रेडियस होता है वो टेंजेंट के परपेंडिकुलर होता है। तो इस क्वेश्चन में ये हुआ आपका परपेंडिकुलर, ये बना बेस और ये पूरा का पूरा सामने वाला हाइपोटेनस। Got it. अब यहां से अगर मैं tan थीटा की वैल्यू देखूं, tan थीटा, क्योंकि यहां सबसे पहले tan थीटा लिखा है, तो धीरे धीरे चलते हैं। tan थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, और परपेंडिकुलर इस क्वेश्चन में है पूरा का पूरा ए बी और बेस आपका निकलेगा यहाँ पे आर। तो यहाँ से अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करूं इस आर की tan थीटा के साथ, तो जो पहला चीज है ए बी, तो मेरा जो ए बी है वो आ जाएगा tan थीटा इंटू आर, ठीक है। tan थीटा इंटू आर आ जाएगा। तो ये मिला मुझे पहला चीज़ यहाँ पे। तो ये ध्यान रखिएगा, इस पहले चीज़ जो ये मेरा निकला है इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ क्योंकि मुझे ए बी चाहिए था, ए बी मैंने ले लिया है। अब हम बढ़ते हैं आगे दूसरे पार्ट में। अब मैं चलता हूँ सेक थीटा को ढूंढने। तो सेक थीटा आपको पता है कॉस थीटा का उल्टा होता है, वो होता है कर्ली ब्लैक हेयर, तो ये होगा एच अपॉन बी। अब यहाँ से अगर एच की बात करूँ, आपका ये जो पूरा का पूरा एच है वो है यहाँ पे बी सी, और बेस जो इस क्वेश्चन में है वो अभी भी आपको आर दिख रहा होगा। और अगर मैं यहाँ पे इसको ले जाऊँ क्रॉस मल्टीप्लाई में तो जो आपका बी सी है वो हो जाएगा आर इंटू सेक थीटा। लेकिन आपको पता है हमारे पेरीमीटर का पार्ट, तो wait a minute, it's not B C sec theta is B O, B O B O B O B O B O, sorry, okay. लेकिन आप देख सकते हो हमारे पेरीमीटर का पार्ट तो बी सी है और बी ओ तो है नहीं। तो बी ओ एक्चुअली में किससे मिलके बना है, बी ओ मिलके जिस चीज़ से बना है मैं उसको यहाँ लिखता हूँ और थोड़ा सा ओके, सो बी ओ मेरा मिलके बना है। अगर देखो ये रेडियस है तो ये भी रेडियस होगा, तो बी ओ मिलके बना है यहाँ पे आर प्लस बी सी से, है ना। ये जो बी सी है आपका आर प्लस बी सी से मिलके बी ओ बना है और ये आपका आर सेक थीटा के इक्वल हो जाएगा। और यहाँ से, यहाँ से जो मेरे बी सी की वैल्यू आएगी, अगर मैंने इस आर्क में यहाँ स्विच किया तो वो मिलेगा आर सेक थीटा माइनस का आर, ठीक है। तो इसी तरीके से मेरे पास बी सी का वैल्यू भी आ गया जो मुझे इस क्वेश्चन में चाहिए था। तो अभी तक आप नोटिस करो, आपको ए बी चाहिए था, आपका बी सी आ गया, अब रह गया सी ए। अब सी ए निकालने का क्या फंडा है भाई, सी ए तो आपको दिख रहा होगा, सी ए जो है वो बेसिकली एक यहाँ पे आर्क है और अगर मुझे आर्क की लेंथ चाहिए होती है तो वो होता है theta upon three sixty into two pi r. Got it. इस टू को अगर मैं थ्री सिक्सटी से कट करूं तो ये वन एट्टी हो जाएगा, है ना। और यहाँ पे फाइनली क्या मुझे मिलेगा, थीटा अपॉन वन एट्टी। मैं इसको यार मिटाई देता हूँ, ठीक है, ओके, फिर से लिख देता हूँ। तो यहाँ से आपको ये जो सी ए मिलेगा वो क्या मिलेगा, उसकी लेंथ हम लिख देते हैं। तो ये जो सी ए आर्क जो तुम्हें मिल रहा है वो यहाँ पे मिल रहा है theta into pi into small r, क्योंकि रेडियस को मैं स्मॉल आर से डिनोट कर रहा हूँ यहाँ पे, और डिवाइडेड बाय वन एट्टी। तो यहाँ पे आपको अगर आप देखो तो आपके पास सी ए इन सब का वैल्यू आ गया है। अब अगर मैं इन सब का एडिशन करूं, क्योंकि आपको तो यार पेरीमीटर चाहिए ना, पेरीमीटर में इन सब का एडिशन होगा। इन सब के एडिशन करने से जो मुझे मिलेगा वो मैं आपके लिए यहाँ पे लिख देता हूँ। आपको मिलेगा r into tan theta plus आपको मिलेगा, अगर मैं यहाँ से आर कॉमन ले लूँ इन दोनों से तो ये मिलेगा सेक थीटा माइनस वन, और इसको मैं अगर ऐड करवाऊँ तो ये मिलेगा आपका theta into pi 180 into R. Got it. अगले स्टेप में अगर मैं इस आर को कॉमन ले लूँ, अगर मैं अगले स्टेप में इस आर को इन सबसे कॉमन ले लूँ, इन सबसे, ठीक है, तो इन सबसे अगर मैं कॉमन लूँगा तो यहाँ से आर हटा, यहाँ से आर हटा, ये मैं ब्रैकेट हटा रहा हूँ, ठीक है। तो कुल मिला के मेरे पास ये जो चीज़ बचा है, क्या आपको नहीं लगता यही मुझसे पेरीमीटर पूछा गया था ऊपर, ठीक है। तो आप इजीली जब इसको कंपेयर करेंगे तो आपको यहाँ पे ये चीज़ दिखेगा। And with this way your part number 1 is done. अब चलते हैं इसके एरिया पे। तो एरिया ऑफ शेडेड पोर्शन कैसे निकलेगा, ये तो और भी इजी है। आपको पता है अगर मैं यहाँ पे area of triangle O A B में से आपका एरिया ऑफ sector जो ये आपको दिख रहा है, area of sector O C A को मैं अगर सब्ट्रैक्ट करवा दूं तो मेरा शेडेड पोर्शन आएगा। अब ट्राइंगल ए ओ बी क्या होता है, हाफ बेस, बेस आपको पता है यहाँ पे आर है मेरा, ये 90 डिग्री है और जो आपकी हाइट है इस क्वेश्चन में वो है ए बी, ठीक है। तो यहाँ पे भी आगे बढ़ेंगे, एरिया ऑफ sector होता है theta upon 360 into pi small R square, यहाँ तक भी कोई ट्रबल नहीं होगा। अब अगर मैं आपको पीछे वापस ले जाऊं तो आपने यहाँ ए बी का जो वैल्यू दिया था वो दिया था tan थीटा इंटू आर। तो मैं अगर इसको यहीं से कॉपी करके खींच के ले जाऊं आपके पास, ठीक है, तो आपको समझ में आना चाहिए कि ए बी का वैल्यू हम ले चुके हैं ऑलरेडी। तो इसको मैं आपके रेफरेंस के लिए यहाँ लिख रहा हूँ, आप तो कॉपी में लिखेंगे आपको दिख जाएगा यहाँ पे। तो मैंने इसको यहाँ पे ड्रॉप कर दिया है। तो अब फाइनली ये क्या बना, half of R into R हो जाएगा मेरे पास आर स्क्वायर, और ये tan थीटा ऐसे ही रहेगा और ये माइनस का theta upon 360 into pi R square रहेगा बेटा। अब यहाँ से अगर मैं मैचिंग करवाना है तो आर स्क्वायर बाय टू को कॉमन ले रहा हूँ दोनों साइड से, तो नीचे बचा सिर्फ tan थीटा आपका ऊपर, यहाँ से भी आर स्क्वायर गया और यहाँ से अगर मैंने टू ले लिया, 360 तुम्हें पता है 180 इंटू टू होता है, तो अगर मैंने टू यहाँ से उठा लिया तो नीचे आपका क्या बचेगा, सिर्फ 180। And with this way your this question is done. Hopefully आपको ये पार्ट समझ में आया होगा। थोड़ा सा लेंदी जरूर था लेकिन इतना टफ नहीं था। अब बढ़ेंगे बिना किसी स्टॉपेज के सेकंड प्रॉब्लम में।
अब आपने जब किसी भी क्लॉक को कभी देखा होगा तो उसमें दो तरीके के डायल्स होते हैं, जो हैंड होते हैं। एक होता है शॉर्ट हैंड जिसको हम आर हैंड बोलते हैं, और एक होता है लॉन्ग हैंड जिसको हम बोलते हैं मिनट हैंड। तो यहाँ तक कोई ट्रबल तो नहीं होगा यार। अब यहाँ पे अगर मैं इसको फटाफट आपको दिखाऊं, आर हैंड हमेशा शॉर्ट होता है in comparison to the minute hand, यहाँ तक कोई ट्रबल नहीं होगा। अगर मैं एक दिन की बात करूं, अगर मैं एक सिंगल डे की बात करूं, तो आपका ये जो मिनट हैंड है यार कितना घूम सकता है वो मैं ये देखना चाहता हूं। एक दिन में आपका आर हैंड कितनी बार घूम सकता है, सॉरी ये मिनट हैंड। तो आप लोग रियलाइज करोगे जो आपका ये मिनट हैंड है एक दिन में वो 24 टाइम्स घूम सकता है। कैसे घूमेगा देखो यार, अभी 12 बज रहा है लेट से, अगर आपको वन ओ क्लॉक तक पहुंचना है तो आपका ये मिनट हैंड पूरा का पूरा एक राउंड काटेगा। ये हम दोनों ए एम्स की बात कर रहे हैं, ये आपका पी एम हो गया। फिर एक बजे से लेके दो बजे तक अगर मैं देखूं तो ये मिनट हैंड पूरा का पूरा फिर से घूमा। आप देखो ना यार, ये पूरा घूमता रहेगा तो एक राउंड, तो एक बज गया, फिर घूमेगा पूरा राउंड तो दो बज गया, तीन बजाने के लिए तीन बार घूमा, ऐसे ही बारह बजाने के लिए बारह बार घूमेगा। तो दिन के बारह घंटे, नाइट के बारह घंटे, टोटल आपका मिनट हैंड जो है वो एक दिन में ट्वेंटी फोर आवर्स बार घूमेगा, यानी रोटेट करेगा। तो इसने 24 टाइम्स रोटेट करना है आपके मिनट हैंड ने। वहीं आर हैंड अगर आप देखो, आर हैंड को अगर आप देखो जो कि हमारा शॉर्ट हैंड है, वो एक दिन में कितना घूमेगा यार, मुझे ये बताइए। ठीक है, एक दिन में पूरा का पूरा, मेरा बात हो रहा है यहाँ पूरा का पूरा रोटेशन का 360, इसे पूरा यहाँ घूमने से होता है वन राउंड, यानी 360 कंप्लीट। तो ऐसी जो आर हैंड होगा वो जब दिन के 12 बजे से नाइट के 12 बजेंगे, ठीक है, तो वो मिनट हैंड का एक राउंड होगा। और फिर रात के 12 बजे से दिन के नून यानी 12 बजे तक एक राउंड और कटेगा। तो कुल मिला के वो एक दिन में सिर्फ दो ही बार रोटेट कर पाएगा। इस चीज़ को ध्यान रखिए। तो ये बहुत बेसिक सा चीज़ है, कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, ये आपको पता है। घड़ी पे देखने से ही तुम्हें आइडिया लगेगा। तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, आपको फाइंड करना है sum of the distances travelled by their tips in two days. तो दो दिन में इन दोनों ने कितना डिस्टेंस कवर किया होगा, दोनों मिनट हैंड और आर हैंड दोनों ने। तो सबसे पहले मैं आर हैंड पे चलता हूँ।
तो जब मैं आर हैंड के बारे में बात करूंगा तो आप पता है क्या बोलोगे कि दो दिन में, दो दिन में आपके आर हैंड ने टोटल, दो दिन में टोटल 48 टाइम्स उसने राउंड्स लिए होंगे, टोटल इतने राउंड्स लिए होंगे। अगर एक दिन में वो 24 बार घूमता है 360 डिग्री, तो दो दिन में 48 राउंड्स कंप्लीट करे होंगे। और हर एक round, every round, for every round, हर एक राउंड में जो डिस्टेंस कवर होगा, हर एक राउंड में जो डिस्टेंस कवर होगा वो टू पाई आर होगा। ये आप लोगों को पता है क्योंकि circle ये ऐसे बनेगा। अब तो एक राउंड में टू पाई आर कवर हुआ तो 48 राउंड्स में कितना कवर होगा, 48 into two into pi into radius, और रेडियस जो लॉन्ग हैंड का है वो मुझे प्रोवाइडेड है यहाँ पे 6, तो यहाँ पे मैं आराम से मल्टीप्लाई करवा देता हूँ इनकी। सो दिस इज 48 इंटू 12, क्योंकि इन दोनों का 12 हो जाएगा। 48 का अगर मैं 12 से इंटू करवाऊं तो ये हो जाएगा 480 में 96 प्लस, ठीक है, तो ये हो जाएगा 6, ये हो जाएगा आपका 7, ये हो जाएगा आपका 5। तो यहाँ तक कोई ट्रबल नहीं होना चाहिए किसी भी तरीके की कैलकुलेशन में। तो ये है आपका 576 पाई सेंटीमीटर। अभी हम इसको सॉल्व नहीं कर रहे हैं, इसको एज इट इज ऐसे ही रहने देते हैं पाई की वैल्यू। हालांकि पाई की वैल्यू जो उसने लेने के लिए बोली है that we will take after some time, not need to worry. अब ऐसे ही अगर मैं, ये तो था तुम्हारा मिनट हैंड है यार, ये नॉट आवर हैंड, क्या कर रहा हूं मैं भी, ये तो मिनट हैंड है भाई, not hour hand. Okay, hour hand की जब बात चलेगी तो आवर हैंड जो मेरा है आपको पता है इन टोटल वो दो दिन में, अगर एक दिन में वो दो राउंड काट रहा है तो इन टोटल वो 4 राउंड्स काटेगा। यहाँ पे भी आपको पता होना चाहिए। तो ये कितना डिस्टेंस कवर करेगा, ये आपका डिस्टेंस कवर करेगा, सिंपल सा लॉजिक है, 4 टाइम्स है ना, 4 टाइम्स तो करेगा ही करेगा क्योंकि टोटल 4 राउंड्स हैं, और 4 राउंड्स में कितनी बार जाएगा ये, ये जाएगा अगेन 2 पाई आर, यहाँ तक कोई ट्रबल नहीं होगा। अब अगर मैं इसका कैलकुलेशन करूं तो this is 4 into two is your 8 और इंटू पाई, और ये आपका अगेन अगर ढंग से देखो तो रेडियस इज 4, तो ये हो गया आपका 32 पाई। तो जो टोटल डिस्टेंस कवर हमारा हुआ होगा इस क्वेश्चन में टोटल डिस्टेंस वो यहाँ पे हुआ है five seven six pi plus thirty two pi. अब इन दोनों को अगर मैंने ऐड किया तो ये बना six hundred and eight into pi centimetre. तो यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं होगा। तो अगर उसने एग्जाम में आपसे कुछ भी नहीं बोला तो आप अपना टोटल डिस्टेंस इतना कवर करके यहाँ पे लिख सकते हैं टोटल डिस्टेंस आपका। लेकिन अगर पाई का वैल्यू यूज़ करना है बॉस तो अब आपको सॉल्व करना पड़ेगा इसको ट्वेंटी टू बाय सेवन से, और जब मैं ट्वेंटी टू का इससे मल्टीप्लाई करवाऊंगा यहाँ पे तो ये आपका बन जाएगा six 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 रफली। अच्छा, मैं रफली इसको क्या करता हूँ, मैं इस सिक्स ज़ीरो एट का इंटू थ्री पॉइंट वन से करवा देता हूँ, बस एक डेसिमल तक छोड़ देता हूँ, ठीक है। और इसमें भी अगर मैं इसको थ्री से इंटू करवाऊँ तो ये बनेगा आपका एटीन ट्वेंटी फोर, और इसमें मैं अगर प्लस करवा दूँ आपका सिक्सटी तो ये मिलेगा आपको नाइनटीन नाइनटीन। ओके, सो रफली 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 अगर मैं देखूं तो मुझे नाइनटीन हंड्रेड एंड टेन के आसपास अपना आंसर मिलेगा। तो इतना सेंटीमीटर मैं approximately I can give this answer. So I hope आप लोगों को ये समझ में आया होगा इस क्वेश्चन में हमने क्या किया है। अब बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन पे। ध्यान रखना जो आवर हैंड होगा, जो मिनट हैंड होगा, उनका रिलेशन पता होना चाहिए, और उसमें भी एक दिन का रिलेशन, क्योंकि फिर वो आपसे जितने भी दिन का पूछेगा इजीली आप यहाँ दे सकते हो। चलिए, अब आपके पास एक circle है जिसकी आर्क लेंथ आपको दे रखी है फाइव पाई। तो solution is very very easy. जो आर्क लेंथ होता है आपके पास किसी भी circle का, वो क्या होता है, वो होता है theta upon three sixty into two pi r, और ये वैल्यू उसने दे रखी है फाइव पाई। Got it. और जो हमारा sector है, जो हमारा sector बना रहा है, ये, ये जो हमारा sector बना रहा है उसका भी एरिया उसने दिया है वो आपको। तो जो एरिया ऑफ sector होता है वो आपको पता होना चाहिए, that is nothing but again theta upon three sixty into pi r square, not two pi r square, it's pi r square. और ये उसने दे रखा है यहाँ पे 20 पाई। तो बिल्कुल भी ट्रबल करने वाला तो कोई क्वेश्चन इसमें है ही नहीं। तो सिंपल सा लॉजिक है, if you want to do any elimination you can do it, otherwise a normal division will also do. अगर मैं यहाँ एक नॉर्मल डिवाइड करूँ क्योंकि मुझे रेडियस चाहिए तो वो हो जाएगा theta upon 360 into two pi r is equals to five pi. आप रिप्लेसमेंट यानी एलिमिनेशन से अच्छा सब्सटीट्यूशन भी कर सकते हैं। और this is theta upon 360 into pi r square divided by 20 pi. अब देख लो भाई सारी की सारी कैलकुलेशन यहाँ पे क्यों होने जा रही है। 360 से 360 पाई से पाई, एक पाई से एक पाई, एक रेडियस से एक रेडियस, पाई से पाई, तो ये बचा आपका two upon r is equals to five upon twenty. इसको फर्दर कट करोगे तो 4, तो जो आपका रेडियस आएगा यहाँ पे वो रेडियस आपको मिल चुका है 8 सेंटीमीटर। और यही आपसे आंसर में डिमांड किया गया था कि भाई रेडियस पकड़ा दो circle का। तो आर्क लेंथ और एरिया ऑफ sector लो, इन दोनों को डिवाइड करो, surely you will get your answer. तो इजी क्वेश्चन था, बट 1 मार्क में दे कैन आस्क यू। अब बढ़ेंगे हम आगे अगले क्वेश्चन में। कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन में, आपके पास दो circle दे रखे हैं, तो एक circle जो है उसका एक एंगल है 120, जो दूसरा circle है उसका एक एंगल दे रखा है यहाँ पे 40 डिग्री। ठीक है, यही उसने बोला है central angle एक का 120, एक का 40 डिग्री। एक का रेडियस 7 है, जिसका 120 है उसका रेडियस 7 है, दूसरे वाले का रेडियस है आपके पास 21, ये भी कोई ट्रबल नहीं है। आपको एरिया निकालना है करस्पॉन्डिंग सेगमेंट्स का, ठीक है, और आर्क का भी निकालना है। क्वेश्चन ये मैंने इसलिए लिया है क्योंकि एग्जाम्पलर का क्वेश्चन है, अदरवाइज नथिंग इज देयर। अगर मैं एरिया निकालना चाहूँ, area of circle number 1, तो वो होता है theta upon 360 into pi r square. Theta तुम्हें पता है यार, इट्स 120, दिस इज 360, दिस इज योर 22 बाई 7, और रेडियस आपको पता है 7 है, तो ये 7 इंटू 7 आया, एक 7 से एक 7 गया, this is upon 3, got it. So now the question is very easy. पहला आंसर आया 154 अपॉन 3 सेंटीमीटर स्क्वायर। और वहीं अगर मैं इसके आर्क लेंथ की बात करूं, अगर मैं इसके आर्क की बात करूं ठीक है, आर्क की बात अगर की जाए इसी वन की, है ना, तो वो क्या होता है, theta upon three sixty into two pi R. अब ये तो और इजी हो गया। अगेन ये 120 है, ये 360 है, this is your 2, this is your 22 upon 7, this is your radius 7। इसको कैंसिल करो, ये 3 था तो ये हो जाएगा आप पे 44 बाई 3 सेंटीमीटर। तो यहाँ तक आप लोगों को बिल्कुल ये समझ में आया होगा कि मैंने यहाँ पे क्या-क्या किया है। तो इस क्वेश्चन को अब मैं फर्दर सॉल्व करने के मूड में नहीं हूँ, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन एग्जाम्पलर का पार्ट था, इसलिए हमने इसको कवर किया। अदरवाइज इस क्वेश्चन में कुछ भी नहीं है। सेकंड पार्ट को आप लोग प्लीज़ खुद से करिए, ठीक है। बल्कि मैं आपके लिए आंसर ज़रूर लिख देता हूँ, जब आप इसके लिए जाएंगे तो जो आपका एरिया आएगा आंसर मैं ज़रूर लिखता हूँ, वो 154 आ जाएगा सेंटीमीटर स्क्वायर। और जब आप इसकी लेंथ ढूंढेंगे दूसरे वाले की, ठीक है, तो वो 44 बाय 3 सेंटीमीटर ही आएगी इस क्वेश्चन में भी, ठीक है। तो इसको ट्राई करिएगा बेटा, नहीं होगा तो प्लीज़ पूछिएगा, अदरवाइज सेम वे में आप नीचे भी फाइंड कर सकते हो। अब बढ़ते हैं हम इसी के लास्ट क्वेश्चन में। This is the pendulum based question. आपको पता होना चाहिए एक pendulum जब भी स्विंग करती है तो वो एक sector कवर करती है डियर। अगर आपका ये ओरिजिन अगर आप इसे समझ रहे हो तो ये जो सारा मैं येलो पोर्शन से आपको दिखा रहा हूँ, ये बेसिकली जब आपका pendulum स्विंग कर रहा है ना तो ये एक sector कवर कर रहा है, इट्स नॉट अ सेगमेंट। आपका pendulum हमेशा एक sector में ही एरिया को स्वैप करता है। तो दैट इज वाई इस क्वेश्चन में उसने आपको जब वो लेंथ पूछ रहा है तो एक तो एरिया के बारे में प्रोवाइड कर सकता है, आपको वो एरिया के बारे में भी बता सकता है इन फ्यूचर, और या वो आपको बताएगा इसके बारे में क्योंकि यहाँ पे एक आर्क भी है, ठीक है। और आपको पता है आर्क और रेडियस के बीच के पोर्शन को sector भी बोलते हैं। तो ये सारा का सारा चीज़ एक्चुअली में आपको भी यहाँ दिख रहा है जो मैंने आपको दिखाया है। तो back to this thing again, तो क्वेश्चन में ये रेडियस हो गया, ये आर्क हो गया। अब हमारा क्या रोल है वो हम देखते हैं। एक pendulum है जो कि स्विंग कर रहा है with an angle of 30 degree. तो ये जो एंगल उसने बनाया है जिसको हम हमेशा थीटा बोलते हैं, ये है आपका 30 डिग्री।
और जो आर्क आपने बनाया है, ये जो आर्क बना है टोटल दैट इज 8.8 सेंटीमीटर। आपसे लेंथ ऑफ pendulum पूछा गया, यानी ये जो रेडियस मैं जिस चीज को बोल रहा हूं, अगर आप आइडियली देखो तो ये एक तरीके से लेंथ ही होती है बेटा, यहां तक भी कोई ट्रबल नहीं होना होगा। तो सिंपल सा लॉजिक है सर, अगर इस क्वेश्चन में आप नॉर्मल से फॉर्मूले में रेडियस को निकाल देंगे तो मैं उसी रेडियस को यहाँ पे क्या बोलूंगा, इस pendulum का लेंथ बोलूंगा। ठीक है, तो कोई ट्रबल नहीं होगा इस क्वेश्चन में, बहुत इजी क्वेश्चन है। देखते हैं क्या है कैलकुलेशन में, आराम से देखिएगा तो आपको पता है जो आर्क लेंथ होती है इसको बेटा एल से भी रिप्रेजेंट किया जाता है, स्मॉल एल से, that is theta upon 360 into two pi R. अब इस आर का ही वैल्यू हमें चाहिए। आर्क लेंथ आपके पास है 8.8, ये आपके पास हो जाएगा 30 डिग्री, ये आपके पास है यहाँ पे 360, ये है 2, ये है आपके पास 22 बाई सेवन इंटू रेडियस। अब आपको पता है अगर मैंने यहाँ से पॉइंट हटाया तो नीचे 10 आ जाएगा, और मेरी पहली प्रायोरिटी भी यही रहती है कि मैं ऐसा ही करूं, तो ये 88 बाई 10 हो गया। आपसे जो कैंसिल हो रहा है आप काटिए, दिस इज योर 12 का टेबल, तो मैंने यहाँ 12 लिखा। अब जो ये यहाँ डिनोमिनेटर में है ये ऊपर जाके आपके न्यूमरेटर में आ जाएंगे, और जो न्यूमरेटर में है वो नीचे यहाँ जाके डिनोमिनेटर में डिवाइड करने आ जाएंगे, और यहाँ से मेरे आर की वैल्यू मिलनी चाहिए। तो 88 इंटू फोर, मतलब मैं अगर 22 इंटू फोर करूँ तो 88 आता है, यहाँ 4 बचा। इस 2 से मैंने फर्दर इसको कैंसिल किया तो यहाँ 2 बचा। अब 2 इंटू, अब अगर रेडियस को देखना है तो बॉस ये देखो, ये है आपका 12 और ये है 2 इंटू सेवन यानी 14 डिवाइडेड बाय 10, तो ये हो जाएगा 168 अपॉन 10। तो फाइनली जो रेडियस का वैल्यू आएगा वो आएगा 16.8 सेंटीमीटर। तो अगर ये इसका लेंथ है तो डेफिनेटली यहाँ पे हमारा आंसर अब आ चुका है। ठीक है, तो इसको मैंने क्या बोल दिया है, आपका लेंथ बोल दिया है जो फाइंड करना था। So with this way your question is done. Hopefully आपको ये डीपीपी समझ में आया होगा। Thank you.